हाँ यही रास्ता है तेरा, तूने अब जाना है। हाँ यही सपना है तेरा, तूने पहचाना है, तुझे अब ये दिखाना है, लक्ष्य तो हर हाल में पाना है। हेलो दोस्तों, सभी को नए साल की हार्दिक शुभकामनाएं। तो दोस्तों, बहुत से स्टूडेंट्स हैं जो जानना चाहते हैं कि सर आप जनवरी में क्या पढ़ाइएगा। तो दोस्तों, हमारा जो जनवरी पीटी का शेड्यूल है वो बहुत ही ज़बरदस्त है। सबसे पहले हम लोग कवर करेंगे झारखंड बजट और आर्थिक सर्वेक्षण। आप देख ही रहे हैं कि हर पीसीएस में, पहले स्टेट पीसीएस में तो नहीं आता था, लेकिन अभी हर पीसीएस में जो है दो तीन क्वेश्चन जो है झारखंड बजट और इकोनॉमिक्स सर्वे को मिला के आता है। यहाँ पे फेमस क्वेश्चन क्या पूछता है कि बताइए कि राजकोषीय घाटा जो है 2021-22 का क्या रहा या इस बजट में क्या लक्ष्य रखा गया है। फिर पूछता है प्रति व्यक्ति आय से क्वेश्चन पूछता है। फिर पूछता है कि जैसे आप जानते हैं कि जो अर्थव्यवस्था है उसका तीन इंपॉर्टेंट कंपोनेंट होता है, प्राइमरी सेक्टर यानी कि कृषि और संबंधित क्षेत्र, दूसरा होता है आपका सेकेंडरी सेक्टर जिसमें आपका मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर कवर होता है, और तीसरा होता है सेवा क्षेत्र। तो पूछ लेता है कि बताइए कितना योगदान है अर्थव्यवस्था में प्राइमरी सेक्टर का, सेकेंडरी सेक्टर का, टर्शरी सेक्टर का, या फिर पूछता है कि बताइए कि पिछले साल के कंपैरिजन में कितना विकास दर रहा प्राइमरी सेक्टर का, सेकेंडरी सेक्टर का। साथ ही साथ जो है प्रति व्यक्ति वाला क्वेश्चन जो है बनता है कि बताइए, जैसे झारखंड का पूछ लिया कि 2020-21 में जो है क्या प्रति व्यक्ति आय रहा, ठीक है। उसके बाद इकोनॉमी का जो भी डेटा होता है वो आपको जो है दो पैमाने पे निकलता है। एक होता है आपका स्थिर मूल्यों पर, मतलब उसको बोलते हैं कांस्टेंट प्राइस, और दूसरा होता है चालू मूल्यों पर, तो उस पर बेस्ड क्वेश्चन पूछता है। तो ये हम लोग कवर करेंगे, इसके लिए पांच क्लास दिया जाएगा और दो टेस्ट लिए जाएंगे। उसके बाद हम सबका फेवरेट टॉपिक छोटा नागपुर टेनेंसी एक्ट, जो पांच क्लास रहेगा इस पे भी, और बिल्कुल डरने की बात नहीं है। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि स्टार्टिंग के जो दस चैप्टर है वो काफी इंपॉर्टेंट हैं और बाद का अठारह चैप्टर, ठीक है, टोटल उन्नीस चैप्टर है, उसमें से स्टार्टिंग के दस चैप्टर इंपॉर्टेंट है। उसमें भी जो आपका टू फोर सिक्स एट टेन है और जो चैप्टर नंबर एटीन है मुंडारी खूंट कटीदार का, वो काफी इंपॉर्टेंट है। इसमें रैयत आपको जानना है कि सीएनटी में जो है चार टाइप के जो है रैयत होते हैं, मतलब सॉरी इसमें चार टाइप के जो है काश्तकार होते हैं और तीन टाइप के जो है रैयत होते हैं, और उनसे संबंधित जो है क्वेश्चन को पूछा जाता है। जैसे आप जानते ही हैं कि सीएनटी में और एसपीटी में 2016 में बदलाव करने की कोशिश की गई थी। तो एक फेमस क्वेश्चन ये भी बन सकता है कि बताइए निम्नलिखित में से कौन से सेक्शन को 2016 में बदलने की कोशिश की गई थी, ठीक है। तो आपको सीएनटी का तीन सेक्शन था, आपका सेक्शन 21 और सेक्शन 49, उसके बाद सेक्शन 71 है जिसको बदलने की कोशिश की गई थी। तो वहां से क्वेश्चन बन सकता है। और भी महत्वपूर्ण तथ्य जो है, जैसे कि काश्तकार हो गया मुंडारी खूंट कटीदार, तो उनको कहाँ डिफाइन किया गया है, कौन सा चैप्टर जो है मुंडारी खूंट कटीदार को समर्पित है। उसके बाद हो गया आपका आ, कि जैसे ऑक्यूपेंसी रैयत, जैसे जो रैयत बारह साल तक लगातार खेती करते हैं उनको जो है अधिभोगी रैयत बोलते हैं, उससे संबंधित चीजों को पूछा जा सकता है। मतलब मेनली गवर्नमेंट और जेपीएससी यही चाहती है कि आपको जो है इंपॉर्टेंट चीजें जो हैं, क्योंकि आप जानते हैं कि जो ट्राइबल हैं, जनजाति हैं, वो इंपॉर्टेंट पॉपुलेशन कंस्टिट्यूट करते हैं झारखंड के, तो उनसे संबंधित जो भी नियम कानून है वो आपको पता रहे। उसी तरह आपका जो है, और ये सीएनटी जो है ये छोटा नागपुर एरिया में लागू होता है, जो एसपीटी है संथाल परगना में लगता है, इसमें भी पांच क्लास होगा। उलगुलान आंदोलन जो है बिरसा मुंडा जी का, उसके बाद जो है आपका छोटा नागपुर टेनेंसी एक्ट आया था। और संथाल परगना का जो संबंध है ये हुल दिवस यानी कि संथाल परगना में जो सिद्धू कानू चांद भैरव जो है उनसे रिलेटेड है, ठीक है। तो इस पे पांच क्लास होगा, इसमें भी आपको जो है कास्ट का रैयत और क्या क्या जो है इंपॉर्टेंट प्रोविजन है वो जानना होगा। इसमें तो बस नौ ही चैप्टर है, तो और स्टार्टिंग के जो चैप्टर्स होते हैं वो काफी इंपॉर्टेंट होते हैं, ठीक है। और खासकर जैसे मैंने आपको बताया टीनेंट्स और जो है रैयत की जो चीजें हैं वो जानना बहुत जरूरी है। इसमें जो है निवासी जमाबंदी रैयत, गैर निवासी जमाबंदी रैयत, ये सब चीजों को देखना रहता है। फिर आप जानते हैं एक क्वेश्चन तो जो है झारखंड वन सर्वेक्षण रिपोर्ट से बनता ही बनता है, इस पे भी फिर दो क्लास दिए जाएंगे। सीएनटी पे पांच क्लास होगा, दो टेस्ट होगा, एसपीटी पे पांच क्लास होगा, दो टेस्ट होगा। और देखिए जैसे आप क्वेश्चन का डायमेंशन भी बढ़ रहा है, जैसे पहले केवल ये पूछ लेता था कि बताइए कहाँ किस डिस्ट्रिक्ट में जो है परसेंटेज वाइज ज्यादा जंगल है, एरिया वाइज कहाँ ज्यादा जंगल है, तो अब केवल फर्स्ट नहीं सेकंड का भी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। और जैसे अभी मैंने बिहार सचिवालय का क्वेश्चन देखा था, उसमें ये पूछा गया था कि बताइए भारत में जो है किस टाइप के जंगल सबसे ज्यादा है, रिजर्व्ड, प्रोटेक्टेड, अनक्लासिफाइड। मतलब क्वेश्चन का पूछने का जो तरीका है वो बदल रहा है। और झारखंड वन सर्वेक्षण report at the same time जो भारत का वन सर्वेक्षण रिपोर्ट है, दोनों को दोनों हम लोग कवर करेंगे, ठीक है। अभी झारखंड का देखेंगे और फिर बाद में, क्योंकि दोनों डेटा अगर एक साथ देखेंगे तो कंफ्यूजन क्रिएट हो सकता है, तो फरवरी में जो है हम लोग भारत वन सर्वेक्षण रिपोर्ट देखेंगे और उसमें ऐसे ऐसे भी क्वेश्चन जैसे जानना जरूरी है कि भारत वन सर्वेक्षण रिपोर्ट 2021 के अनुसार कौन से स्टेट में 2019 के कंपेरिजन में जंगल सबसे ज्यादा बढ़ा है, तो आंध्र प्रदेश जो है नंबर वन पे है, नंबर दो पे जो है तेलंगाना है। तो मतलब ऐसे बहुत से क्वेश्चन जो है हम लोग झारखंड के भी कवर करेंगे और इंडिया वाले जो है वो फरवरी में कवर करेंगे। साथ ही साथ करंट अफेयर्स बहुत इंपॉर्टेंट है, तो जनवरी 2022 से लेके हम लोग पूरा जो है मार्च अप्रैल 2023 तक कवर करेंगे, लेकिन अभी आपका जो जनवरी में है चार महीने। देखिए टॉपिक को छू छू के निकलना नहीं है, जो भी करना है अच्छे से करना है। तो जनवरी 2022 से लेकर अप्रैल 2022 तक का जो हम लोग सामान्य ज्ञान करंट अफेयर्स कवर करेंगे, इसमें इंडिया और झारखंड दोनों ही होगा। चार क्लास इस पे डिवोट होंगे और चार टेस्ट इस पे होगा, ठीक है। कॉम्प्रिहेंसिवली हर चीजों को देखना है, क्योंकि आप जान ही रहे हैं कि अगर डेप्थ में चीजें पढ़ी हुई रहेंगी तभी जाके वो प्रेशर में रिकॉल कर पाएंगे, नहीं तो बहुत मुश्किल हो जाता है। और कल से जो है हमारा पीटी का बैच स्टार्ट हो रहा है। जिन लोग को भी क्वेरी है वो लोग मुझे WhatsApp number nine one zero two nine eight double three six two पे जो है मैसेज कर सकते हैं। ये तीन महीने का जो है क्रैश कोर्स है और आपको हर महीने पाँच सौ रुपये देने हैं। और स्पेशल फोकस जो है हमारा झारखंड पे रहेगा, क्योंकि 200 क्वेश्चन में से पेपर वन जो है 100 नंबर का है, वहां भी 10 क्वेश्चन झारखंड का होता है और जो पेपर टू है वो तो पूरा का पूरा झारखंड का ही है। तो 200 क्वेश्चन में से आपके 110 क्वेश्चन झारखंड के आते हैं, तो इसलिए झारखंड का जो वेटेज है वो बहुत ज़्यादा है दोस्तों। तो इसलिए हमारा जो स्पेशल फोकस है वो झारखंड पे रहेगा। साथ ही साथ हम लोग इंडिया का भी कवर करेंगे। तो जनवरी में जो तीन से बैच स्टार्ट हो रहा है, 28 दिनों में हमारा जो टारगेट है वो यही रहेगा कि Jharkhand budget, economic survey Jharkhand का, सीएनटी, एसपीटी और विल्किंसन रूल, मतलब विल्किंसन रूल भी देख लेंगे। उसके बाद आपका झारखंड फॉरेस्ट सर्वे रिपोर्ट हो गया, करंट अफेयर्स हो गया। और चीज़ों को इस तरह से बताया जाएगा कि आपको जो है मतलब बार बार रिपीट करवाया जाए कि आपको जो है ध्यान में रहे, क्योंकि चीज़ें बहुत ज़्यादा फैक्चुअल हैं। बार बार रिपीट करेंगे तभी जाकर जो है तो क्लास में जो है बार बार ओरली भी आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा रैंडम, ताकि जो है आप अलर्ट रहें और काफ़ी दोस्तों आपको बेनिफिट होगा इससे। बाकी जो है जो भी आपकी क्वेरी है WhatsApp number nine one zero two nine eight double three six two पे जो है आप मैसेज कर सकते हैं। और एक लास्ट डेमो क्लास जो है आज रखा गया है रात के आठ बजे, तो जो लोग भी इंटरेस्टेड हैं वो लोग मुझे इंटरेस्टेड लिख के जो है मैसेज कर सकते हैं और उसके बाद वहाँ पे अपने जो भी डाउट्स और क्वेरी हैं उसको जान सकते हैं और बाकी चीज़ों को हम वहाँ डेमो क्लास में एक्सप्लेन करेंगे। तो जो लोग भी इंटरेस्टेड हैं वो लोग मुझे मेरे WhatsApp number nine one zero two nine eight double three six two पे मैसेज कीजिए। फरवरी या मार्च तक जो है पीटी का फॉर्म आ सकता है। सिलेबस बहुत वास्ट है, कट ऑफ हाई जा रहा है, तो यही सही मौका है कि हम लोग जो है तैयारी में लग जाएं और फिर आराम से जो है पीटी क्वालिफाई करें और उसके बाद फिर मेंस भी अच्छे से दें। साथ ही साथ हम लोग जो है पॉलिटी का मेंस का बैच स्टार्ट कर रहे हैं, उसकी जानकारी दूसरी वीडियो में दी जाएगी दोस्तों, वो भी कल से स्टार्ट होगा। टाइमिंग जो है वो सात से साढ़े आठ है पीटी बैच का। गूगल मीट पे क्लास होगा, क्लास दोनों लैंग्वेज में होगा, हिंदी इंग्लिश बोथ। और उसके बाद नौ से साढ़े दस जो है वो पॉलिटी का बैच चलेगा मेंस का।